नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। वैसे तो ट्रेडिशनल तरीके से अगर हमें छुंदा बनाना हो तो इसमें आठ से दस दिन लगते हैं। जो रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है, अगर आपको इस तरह से बनाना हो तो आप वो भी देख सकते हो। लेकिन आज जो हम छुंदा बनाएंगे इसे हम इंस्टेंट बनाएंगे, तो हमारा छुंदा 10 से 15 मिनट में बन करके रेडी हो जाएगा और इसे हम साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। और अगर हम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ छुंदा बनाएंगे तो हमारा छुंदा साल भर तक ख़राब नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना instant chunda recipe.
Instant chunda बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़े साइज़ का एक आम लिया है और ये राजापुरी आम है। कोई भी अचार बनाने के लिए आम लेते वक्त एक बात का ध्यान रखना होगा कि आम बिल्कुल कच्चा होना चाहिए। जब हम इसे काट कर देखें तो आम बिल्कुल भी पीला नहीं निकलना चाहिए। तो अचार की सीज़न जब स्टार्ट होती है तब स्टार्टिंग में ही जो आम मिलते हैं वही आम का अचार बहुत ही अच्छा बनता है। तो आम को मैंने अच्छे से धो लिया था और साफ़ कपड़े से इसे पोंछ लेंगे ताकि इसमें पानी की मात्रा बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। अब हम आम का पीछे वाला पार्ट निकाल लेंगे और छिलके निकाल लेंगे। और आम लेते वक्त एक बात का और ध्यान रखना पड़ेगा कि आम में कोई भी दाग वगैरह नहीं होना चाहिए। अच्छा वाला आम ही हम अचार बनाने के लिए लेंगे। अब यहाँ पर हम instant chunda बना रहे हैं तो छिलके थोड़े से मोटे ही निकालेंगे ताकि ये जल्दी से पक जाए। अब मैंने इस तरह का कद्दूकस करने वाला लिया है जिसमें हम आम को कद्दूकस करेंगे। आप चाहे तो मोटा वाला ग्रेटर भी ले सकते हो, लेकिन ये एकदम परफेक्ट है। तो मैंने यहाँ एक पूरे आम को कद्दूकस कर लिया है। तो अब कद्दूकस किए हुए आम का मैं वज़न करके देख लूँगी तो ये करीब 400 ग्राम हुआ है। तो अब उसी में हम आधी टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे, एक टीस्पून नमक और 600 ग्राम चीनी को मैंने यहाँ पर पीस लिया था तो वो भी ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब चीनी की मात्रा आपने आम कौन सा लिया है उसके ऊपर डिपेंड रहेगा। मैंने यहाँ पर राजापुरी आम लिया था तो मैंने यहाँ पर 400 ग्राम आम के साथ 600 ग्राम चीनी ऐड की है। अगर आप तोतापुरी आम से बना रहे हो तो चीनी की मात्रा कम लग सकती है और अगर आप लाडवा केरी के साथ बना रहे हो तो चीनी की मात्रा ज़्यादा लग सकती है। और आपको छुंदा कितना मीठा पसंद है उसी के हिसाब से भी आप चीनी की मात्रा रख सकते हो। और मिलाने का काम हम हाथ से ही करेंगे। तो यहाँ पर हमने पीसी हुई चीनी ऐड की थी तो चीनी को पिघलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ हमने सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली है। अब इसे दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर रहने देंगे। दो मिनट के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे।
अब इसे एक हैवी बॉटम पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप चाहे तो नॉनस्टिक पैन का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे मध्यम आंच पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे। और इस छुंदा को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस उबाल आने के बाद दो से तीन मिनट ही लगेंगे। तो पहले हमें यहाँ उबाल आने का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि उबाल आना शुरू हो गया है और इसे कंटिन्यूस चलाना ज़रूरी है। अब उबाल आने के बाद एक मिनट हम इसे चलाते हुए पकाएंगे और फिर मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से हम चेक करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ एक तार की चाशनी बनानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तार बन नहीं रहा, तो अभी इसे और पकाने की ज़रूरत है। और दो से तीन मिनट के बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तार थोड़ा सा बन रहा है, लेकिन पूरा नहीं बन रहा। तो इसे फिर से एक मिनट के लिए पकाएंगे और बार-बार चेक करना ज़रूरी है, नहीं तो चाशनी बहुत सख्त हो जाएगी और छुंदा बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि तार अच्छा सा बन रहा है, मतलब हमारी एक तार की चाशनी हो गई है। तो यहाँ पर हम गैस बंद कर देंगे और इसे गैस से उतार लेंगे। अब इसे चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद मैंने एक चम्मच जीरा को भूनकर थोड़ा सा कूट लिया था, तो वो भी ऐड करेंगे। और थोड़ा-थोड़ा करके डेढ़ चम्मच जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। जब हम instant chunda बनाते हैं तब इसमें एक बात का ध्यान रखना होगा कि इसमें केरी का थोड़ा सा भी पानी रह गया तो हमारा छुंदा ज़्यादा टाइम तक अच्छा नहीं रहेगा, बिगड़ने का पूरा चांस रहेगा। इसलिए छुंदा को पकाते समय एक तार की चाशनी करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर थोड़ा सा भी पानी रह गया तो छुंदा एक से दो महीने में ही ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा छुंदा रेडी है। जब छुंदा रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब हम इसे एयरटाइट कंटेनर में भरकर पूरे साल तक स्टोर कर सकते हैं और इसे फ्रीज़ में रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और रखना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी चीनी ऐड की है। तो अगर हम इसे फ्रीज़ में रखेंगे तो ये बहुत सख्त हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।